Hello guys, welcome to all of you on my YouTube channel Tiresias Vision. Last class में हमने बात की थी नियो क्लासिकल पीरियड को लेकर के, और उसमें हमने आपको बताया था कि नियो क्लासिकल पीरियड को किस तरीके से राइटर्स के अकॉर्डिंग या उस समय की राइटिंग स्टाइल के अकॉर्डिंग तीन तरीके से डिवाइड किया गया है, जिसमें से पहला है रेस्टोरेशन पीरियड, जिसे हम एज ऑफ ड्राइडन के नाम से जानते हैं। दूसरा है अगस्टन एज, जिसे हम एज ऑफ पोप के नाम से जानते हैं। तीसरा जो है वो है डॉक्टर जॉनसन या एज ऑफ सेंसिबिलिटी, ठीक है। और उसके बाद फिर रोमांटिक एज आती है न्यू क्लासिकल पीरियड में। अब जो सबसे पहला पीरियड है जिसे हम रेस्टोरेशन एज के नाम से जानते हैं, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। और यहां पर इसको हम रेस्टोरेशन एज के नाम से क्यों जानते हैं, क्योंकि इस समय 1660 में इंग्लैंड में मोनार्की को फिर से रिस्टोर किया जा रहा है, और ये मोनार्की के रिस्टोर होने के साथ साथ Stuart Restoration भी था, क्योंकि यहां पर चार्ल्स फर्स्ट के बेटे चार्ल्स सेकंड जो कि फ्रांस चले गए थे अपने फादर के एग्जीक्यूशन पर, उनको यहां पर लाया जाता है, इनवाइट किया जाता है कि आप यहां पर आइए और फिर से यहां के राजा बनिए। यानी इंग्लैंड फिर से मोनार्की की तरफ बढ़ रहा था। प्रोफेसर नीलम शरण गौर मैम ने बहुत ही बड़े स्टेटमेंट में हमने कहा था कि यहां पर इस एज का नाम रेस्टोरेशन एज तो है, but nothing was restored in this period. लेकिन कुछ भी यहां पर रिस्टोर नहीं होता है। रीजन ये होता है कि यहां पर राजा जो होता वो भी एक क्वालिफाइड अथॉरिटी के तहत आ रहा है, असली पावर जो है वो अब सॉरी पार्लियामेंट के हाथों में थी। और इंग्लैंड की जो कल्चर थी, इंग्लैंड की जो कल्चर है वो बिल्कुल भी रिस्टोर नहीं हो पाएगी, क्योंकि अब यहां पर क्या हुआ है, चार्ल्स सेकंड जो कि फ्रांस से आ रहे हैं तो वो अपने साथ फ्रांस का पूरा कल्चर लेकर के आते हैं। ऐसा कल्चर जहां पर सोइनेस, अफेक्टेशन, मैनरिज्म, सोफिस्टिकेशन, इन सब चीजों का कॉन्सेप्ट था। अब यहां पर जो भी लोग थे अपने आप को बहुत ज्यादा कल्चर्ड, बहुत ज्यादा मैनर्ड दिखाने लगे, जो कि वास्तव में वो नहीं थे। एक तरीके के दिखावे ने पूरे के पूरे इंग्लैंड के समाज को बिल्कुल बदल करके रख दिया। और इसीलिए यहां पर जो भी इस एज में लिखा जाता है वो लगभग सटायर के फॉर्म में चीजें लिखी जाती हैं। हीरोइक कपलेट एक डोमिनेंट फॉर्म हो जाता है, क्योंकि चीजें सारी कैसी माइंड से लिखी जा रही हैं। अब यहां पर चार्ल्स सेकंड के आने के बाद, वैसे तो एक बहुत फेमस नॉवेल भी है जिसको मूवी में भी बनाया गया है, और वो नॉवेल है अलेक्जेंडर ड्यूमस की। अलेक्जेंडर ड्यूमस की नॉवेल का नाम है the three musketeers, the three musketeers.
मस्केटियस, मस्केटियस क्या है? मस्केट से बना हुआ वर्ड है। मस्केट्स को आप एक तरीके से बंदूक आप समझिए, मस्केट्स, इनका इस्तेमाल इंडिया में भी क्या होता है, जब पानीपत का प्रथम युद्ध होता है जिसमें हुमायूं क्या करता है, इब्राहिम लोदी को, सॉरी बाबर जो है वो इब्राहिम लोदी को हराता है, तो वहां पर भी मस्केट्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये बंदूकों का आप एक कह सकते हैं पुराना फॉर्म था। और थ्री मस्केटियर्स में यहां पर अलेक्जेंडर ड्यूमस ने यह दिखाया हुआ है कि किस तरीके से चार्ल्स सेकंड, जो कि हमेशा एक जोकन टाइप के इंसान हुआ करते थे, हमेशा अपने आप को फैशन में इन्वॉल्व करके रखने वाले थे, ऐसे राजा जिनका बिल्कुल भी शासन को चलाने में सही से मन नहीं लग रहा है, वही राजा ने इस एज की स्टार्टिंग में एक ब्लडली तरीके से, यानी खूनी तरीके से ये पूरी एज स्टार्ट होती है, जब राजा क्या करते हैं, अपने पिता के हत्यारों को चुन चुन करके मरवाते हैं। ऐसे लोग जो राजा चार्ल्स सेकंड के राजा बनने पर यहां पर भाग गए थे, उनको भी क्या किया जाता है, दूसरे देशों में अगर वो भागे हुए थे तो उनको एजेंटों के जरिए वहां पर उनको चार्ल्स सेकंड मरवा देते हैं। इस तरीके से ये एज स्टार्ट होती है। लेकिन आगे चल करके यहां भी कई सारी कंट्रोवर्सी स्टार्ट होती है, लेकिन उससे पहले आइए हम चलते हैं कि यहां पर देखते हैं रिस्टोरेशन एज में टाइमलाइन में कौन-कौन से फेमस इंसिडेंट्स किस ईयर में होते हैं। 1660, 1660 क्या होता है? रिस्टोरेशन ऑफ चार्ल्स सेकंड। क्या होता है? चार्ल्स सेकंड का रिस्टोरेशन होता है। और इसी के साथ 1660 में थिएटर्स क्या होते हैं, वो रीओपन होते हैं। रीओपनिंग ऑफ थिएटर्स क्या होता है, थिएटर्स की रीओपनिंग होती है। और उनके पेटेंट्स जो हैं वो किसको ग्रांट किए जाते हैं, तो टॉमस किलग्रीव, टॉमस किलग्रीव को इनके पेटेंट्स को ग्रांट किया जाता है। और दूसरा नाम कौन था, सर विलियम एवेनेंट। इन दो लोगों को थिएटर्स के पेटेंट को वहां पर ग्रांट किया जाता है। आगे देखते हैं 1662, 1662, the act of uniformity. The act of uniformity क्या है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। चार्ल्स सेकंड एक एक्ट लेकर के आते हैं रिलीजन को लेकर के, जिस तरीके से क्वीन एलिजाबेथ 39 आर्टिकल्स को लेकर के आती हैं कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट्स को बैलेंस करने के लिए, उसी तरीके से, उसी तरीके का मिलता जुलता एक्ट लाया गया चार्ल्स सेकंड के द्वारा, जिसका नाम है the act of uniformity. क्या इंपैक्ट इसका पड़ा जॉन बनियन जैसे राइटर्स के ऊपर, इसके बारे में हम इस पे बात करेंगे आगे। अब देखिए रॉयल सोसाइटी चार्टेड, और यही टाइम था जब रॉयल सोसाइटी को चार्टेड किया गया।
आगे देखते हैं 1663, सोलह सौ तिरसठ, company of royal adventures to Africa, यानी किस तरीके से 1660 में जब क्या किया गया है, सॉरी 1600 में क्वीन एलिजाबेथ ने ईस्ट इंडिया कंपनी को फॉर्म किया था। उनके ही आदेशों पर ईस्टर्न जो कंट्रीज हैं यानी ईस्टर्न जो कॉन्टिनेंट्स हैं वहां से व्यापार की स्टार्टिंग होती है। और यहां पर अब आकर के 1663 में रॉयल एडवेंचर्स टू अफ्रीका नाम से कंपनी को एस्टेब्लिश किया जाता है, later known as Royal Africa Company. आगे चलकर के हम किस नाम से जानते हैं, रॉयल अफ्रीका कंपनी के नाम से। और उसके बाद जो भी हम वर्ल्ड में, वर्ल्ड के मैप में चेंजिंग्स देख रहे हैं, चाहे स्लेव्स को यहां से डिपोर्ट करना हो, उनको ले जाकर के यूएस में शिफ्ट करना हो, ये सारा दौर यहीं से शुरू होता है पूरा। आगे देखते हैं 1665 फिर से प्लेग आई, कहां पर, लंदन में। ये वही ब्यूबोनिक प्लेग है जिसके बारे में हम आपसे बातें कर चुके हैं। अब यहां से फिर से क्या हो रही है, ब्यूबोनिक प्लेग आ रही है। 1666, सोलह सौ छियासठ, फायर ऑफ लंदन, एक बहुत ही फेमस इंसिडेंट इंग्लैंड के इतिहास में, फायर ऑफ लंदन, क्योंकि पीबी शैली की जो लाइन है कि विनाश है तभी विकास है, और यहां पर वो जो लाइन है वो चित्रार्थ होती है, क्योंकि यहां पर क्या होता है, फायर ऑफ लंदन की वजह से आज हम जो लंदन शहर की खूबसूरती देखते हैं वो इसी वजह से ही बनी, क्योंकि यहां पर सोलह सौ छियासठ में आधे से ज्यादा लंदन जल चुका था। और कारण क्या था? कारण यह था कि किंग की बेकरी में, किंग का जो बेकर था उसने एक, ठीक है, कुछ वहां पे रहा होगा इंस्ट्रूमेंट जलाने वाला, उसको जलता हुआ उसने छोड़ दिया था और इस वजह से पूरी आग जो है ये लंदन में फैल जाती है और पूरे लंदन शहर को बारूद, सॉरी गोले से तोड़ा जाता है, तोपों से, कैनन से, ताकि आग आगे ना फैले। और उसके बाद इस आग के खत्म होने के बाद क्या होता है, लंदन को आज जो पत्थरों से, स्टोन से बनाया गया है वो उसी के बाद बनाया जाता है। आज जो खूबसूरती हम लंदन शहर की देखते हैं वो इसी वजह से ही हुई है। और एक इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि वहां पर एक कल्चर आया था, जिस तरीके से बहुत सारे कल्चर यहां पर 1660 के बाद आते हैं, जैसे कॉफी हाउसेस का चलन हुआ इंग्लैंड में, और इसी का एग्जाम्पल है कि हमारे यहाँ इलाहाबाद में भी एक कॉफी हाउस है और ये उसी समय अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था, ये उन्हीं की कल्चर थी, उन्होंने ही यहां पर इसको दिया हुआ था। तो यहां पे क्या होता है कि Samuel Pepys का एक डायरी राइटिंग का कॉन्सेप्ट भी आया था, तो डायरी राइटिंग से हमें इस आग के बारे में पता चला था। बताता हूं मैं आगे आपको इन सब के बारे में। अब आगे देखिए 1667, सड़सठ जॉन ड्राइडन, जॉन ड्राइडन का कौन सा वर्क? एनस मिराबिलिस, क्या नाम इसका? एनस मिराबिलिस, रिमार्केबल ईयर, इसका जो है इंग्लिश ट्रांसलेशन होता है वो आता है। और जॉन मिल्टन की पैराडाइज लॉस्ट भी 1667 में आती है, 1667 में। उसके बाद देखिए 1673, 1673 ड्यूक ऑफ यॉर्क, और ये कौन है? James second, James second, Charles first के दो बेटे कौन कौन से? पहले हैं चार्ल्स सेकंड, दूसरे हैं जेम्स सेकंड। दूसरे कौन से हैं? जेम्स सेकंड, जिनका नाम ड्यूक ऑफ यॉर्क भी है। Later James second marries a Roman Catholic, ठीक है, क्या होते हैं इनको? एक रोमन कैथोलिक, ठीक है, लड़की से इनकी शादी होती है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि चार्ल्स सेकंड की खुद की शादी एक रोमन लड़की से हुई थी, और वो कौन थी? पुर्तगाली princess Catherine of Braganza, Catherine of Braganza. और ये पोर्चुगल प्रिंसेस थी। कहां की? पोर्चुगल प्रिंसेस, जी ए एल। और पुर्तगालियों के ही अधीन उस समय भारत का मुंबई शहर था, यानी उस समय बॉम्बे के नाम से यह शहर था। और चार्ल्स सेकंड की इस शादी में, कैथरीन ऑफ ब्रेगेंजा की शादी में क्या होता है कि पुर्तगालियों ने मुंबई शहर को दहेज में दिया था चार्ल्स सेकंड को। आगे चल करके ये इनका कैथोलिक होना भी अपने आप में एक कंट्रोवर्शियल मुद्दा हो जाता है, और वो कहां पर मैं आपको बताऊंगा जब मैं आपको पोपिस प्लॉट पढ़ाऊंगा तब। फिलहाल अभी यहां पे देखते हैं लेटर्स जेम्स सेकंड, बाद में जिनका नाम क्या होता है James second marries a Roman Catholic. और इसी समय क्या होता है, टेस्ट एक्ट एक आता है, test act exclude Catholic from public office. यहां पर टेस्ट एक्ट के जरिए क्या होता है, रोमन कैथोलिक जो थे यानी जेम्स सेकंड खुद भी क्या थे, एक कैथोलिक थे, तो उनकी भी पोस्ट क्या होती है इस एक्ट के तहत चली जाती है। यानी इस एक्ट के तहत जो भी रोमन कैथोलिक थे उनको लेकर के एक कानून आता है कि वो पब्लिक ऑफिसेस को होल्ड नहीं करेंगे, यानी वो सार्वजनिक सेवाओं में बिल्कुल भी उनकी एंट्री नहीं होगी। ये पूरा का पूरा किसको जाएगा, प्रोटेस्टेंट्स ही यहां पर से पब्लिक ऑफिसेस में रह सकते हैं। अब आगे देखते हैं 1675, 1675, विलियम वाइशर्ली, दो नाम हैं, एक विलियम वाइशर्ली, दूसरे हैं विलियम कॉन्ग्रीव।
और ये दोनों लोगों ने कैसी कॉमेडी ऑफ मैनर्स को लिखा। क्या होता है कॉमेडी ऑफ मैनर्स? यानी इंग्लैंड में जो भी सोफिस्टिकेशन आया, जो भी एक्स्ट्रा मैनरिज्म का कॉन्सेप्ट आया, जो अफेक्टेशन का कॉन्सेप्ट आया, उसको इन लोगों ने अपने इस कॉमेडी राइटिंग के जरिए क्या किया, एक्सपोज किया। तो एक नाम उसमें कौन सा है, विलियम कॉन्ग्रीव का, और उनकी फेमस कॉमेडी है कौन सी, the way of the world. दूसरी है विलियम वाइचरली, जिसका मतलब जिन्होंने कौन सी कॉमेडी लिखी हुई है, द कंट्री वाइफ। अब यहां पे देखिए द कंट्री वाइफ, उनकी कॉमेडी आती है 1675 में। और कौन, जॉर्ज एथरीज, ये भी एक नाम है उसी में ही, द मैन ऑफ मोड या आफ्रा बेन, जो कि पहली वुमन मानी जाती हैं इंग्लैंड में, जिन्होंने क्या किया, प्ले राइट लिखा, सॉरी सॉरी क्या किया, प्लेस को लिखा। आफ्रा बेन पहली ऐसी महिला मानी जाती हैं जो कि क्या है, वुमन राइटर हैं इंग्लैंड की, और कैसी, प्ले राइटिंग में। तो आफ्रा बेन का कौन सा, द रोवर वर्क आता है इसी एज में। आगे देखते हैं 1678 टू 81 एक्सक्लूजन क्राइसिस। एक्सक्लूजन वर्ड कैसे बना हुआ है, एक्सक्लूड से। किससे बना हुआ है, एक्सक्लूड से, यानी एक्सक्लूड करना। और एक्सक्लूड करने की बातें किसकी बातें किसको हो रही हैं, रोमन कैथोलिक्स को। उस समय जो पार्लियामेंट है वो दो तरीकों में बटी हुई थी, एक था हाउस ऑफ कॉमन्स, दूसरा है हाउस ऑफ लॉर्ड्स। मैं थोड़ा आपको समझाते चलता हूं। एक तरफ कौन है, house of commons, house of commons, दूसरा है house of lords, house of lords. House of commons को आप कह सकते हैं कि वो कौन थे, वो थे विग। और हाउस ऑफ लॉर्ड्स कौन कह सकते हैं इनको आप, वो थे टोरी। मॉडर्न जमाने में भी इंग्लैंड में सिर्फ दो ही पार्टियां हैं, कौन कौन सी? हाउस ऑफ कॉमन्स जो है उसको आप समझ सकते हैं कि वो लेबर पार्टी है, कौन सी है? Labour party. और इंग्लैंड में ये वाला जो था वो है कंजर्वेटिव पार्टी, कंजर्वेटिव पार्टी। किसी भी आप कंट्री को देखेंगे तो वहां पर लगभग दो ही चीजें इस तरीके से होती हैं, मतलब दो पार्टियां ऐसी होती हैं जो इन सबको लेकर के बातें करती हैं। दोनों का अपना अलग रिलेवेंस है, दोनों का अपना अलग एजेंडा होता है काम करने का, दोनों के सांसद इधर और उधर होते हैं। जैसे इंग्लैंड में आप देख रहे हैं कौन सा है, हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स, ठीक है, कंजर्वेटिव पार्टी और लेबर पार्टी। अमेरिका में भी ऐसी है, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक। इंडिया में भी ऐसा है। इंडिया में एक तो है कौन सी, कल्चरल नेशनलिस्ट, ठीक है, जिसे हम बीजेपी के नाम से जानते हैं। दूसरी है नेशनलिस्ट, और वो कौन सी है, कांग्रेस। इन्हीं को लेकर के, दो को लेकर के आइडियोलॉजी चलती रहती है। तो यहां पर क्या था कि जो लेबर पार्टी है वहां पे किनका दबदबा था, पार्लियामेंट के लोगों का।
समझ रहे हैं, पार्लियामेंट के जो समर्थक थे उनका यहां पे दबदबा था। और यहां पे हाउस ऑफ लॉर्ड्स में किसका था, जो कैवेलरी यानी कि जो राजा के समर्थक थे उनका दबदबा था। तो यहां से कोई बिल निकलता, ठीक है, यहां पे तो पास हो जाता, लेकिन यहां पर जाकर के क्या हो जाता, उस बिल को राजा, ठीक है, क्योंकि उनके भाई भी था जेम्स सेकंड, जो आगे चल करके राजा बनने का प्रबल दावेदार था। कारण क्या थे, चार्ल्स सेकंड का कोई भी लेजिटिमेट बच्चा नहीं था, सिर्फ एक उनका इलिजिटिमेट बच्चा था जिसका नाम ड्यूक ऑफ मनमथ था। तो यह तय था कि इनके बाद जेम्स सेकंड राजा बनेंगे, और जेम्स सेकंड एक कैथोलिक थे। तो यहां पर क्या होता है कि जो हाउस ऑफ कॉमन्स में एक नाम उसमें बहुत पॉपुलर चला करता था, और वो कौन था, अर्ल ऑफ शाफ्ट्सबरी। मैं आपको याद दिला दूं, याद रखिएगा, अर्ल ऑफ शाफ्ट्सबरी, शाफ्ट्सबरी, जी हां, ये वही हैं जिनको एब्सलम एंड एकिटोफिल में, एब्सलम एंड एकिटोफिल एक बहुत फेमस पोयम है किसकी, जॉन ड्राइडन की। तो वहां पर एकिटोफिल जो है वो अर्ल ऑफ शाफ्ट्सबरी हैं, और एब्सलम कौन है, वो ड्यूक ऑफ मनमथ हैं। एक पॉलिटिकल एलिगरी है। तो अर्ल ऑफ शाफ्ट्सबरी का काफी दबदबा था यहां पे, कहां पर, हाउस ऑफ कॉमन्स में। यहां से वो क्या करता, बिल को ले तो जाता, लेकिन आगे चल करके हाउस ऑफ लॉर्ड्स में राजा के समर्थक, क्योंकि उनकी मेजॉरिटी वहां पर ज्यादा थी, तो वो बिल को वहां से खारिज कर देते, पास नहीं होने देते। ये एक्सक्लूजन बिल उन सोलह सौ उन्यासी में जो आता है, इसे हम एक्सक्लूजन क्राइसिस के नाम से भी जानते हैं। ये भी याद रखिएगा, किसके नाम से, एक्सक्लूजन क्राइसिस के भी नाम से जानते हैं। सोलह सौ उन्यासी यानी सोलह सौ उन्यासी से लेकर के सोलह सौ इक्यावन तक ये चलता है। क्या चीजें होती हैं, जब मैं आपको स्पेसिफिकली, ठीक है, क्या करूंगा, इस टॉपिक पर आऊंगा तो मैं बताऊंगा आपको। फिलहाल ये मैंने आपको थोड़ा सा जानकारी के लिए बातें बता दी हैं, इसको माइंड में रखिएगा आपने। अर्ल ऑफ शाफ्ट्सबरी का नाम याद रखिएगा, और किसका, house of Commons, house of Lords याद रखिएगा, ड्यूक ऑफ मनमथ का नाम याद रखिएगा, ड्यूक ऑफ मनमथ का, जो कि चार्ल्स सेकंड के इलिजिटिमेट बच्चे थे, बेटे थे। अब देखिए 1681 चार्ल्स सेकंड डिसॉल्व्स पार्लियामेंट। फिर से क्या होते हैं, चार्ल्स सेकंड पार्लियामेंट को ही भंग कर देते हैं। ड्राइडन, एब्सलम एंड एकिटोफिल, यही मैंने आपसे बात की। एब्सलम कौन है, Duke of Monmouth, Duke of Monmouth. Allegory में क्या होता है कि हम वहां पे नाम बदल करके बात करते हैं, तो सीधा सीधा तो ड्राइडन, ड्राइडन क्योंकि उसमें पोएट लॉरिएट थे, राजकवि थे, तो उस समय क्या होता है कि चार्ल्स सेकंड ड्राइडन से कहते हैं कि आप कोई ऐसी पोएम लिखिए, ऐसी कोई कविता लिखिए कि जो मेरे खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है यहां पर, जो मेरे खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है उसको हम एक्सपोज कर सकें। तो जॉन ड्राइडन जो कि एक क्या थे उस समय, पोएट लॉरिएट थे, तो वो क्या करते हैं, वो बाइबल से जाकर के एक स्टोरी लेते हैं। बाइबल से किंग डेविड हैं, राजा डेविड, और उनका बेटा है कौन, एब्सलम। और यहां पर भी चार्ल्स सेकंड जो हैं वो कौन हैं, चार्ल्स सेकंड डेविड के तरीके से माना गया है उनको, और एब्सलम कौन है, वो इनका बेटा ड्यूक ऑफ मनमथ। और एकिटोफिल कौन सा है, मैंने आपको नाम बताया है, ये है अर्ल ऑफ शाफ्ट्सबरी। बहुत फेमस लाइन है इसमें, great wits are sure to be madness near allied and thin partitions do their bounds divide. John Dryden की बहुत फेमस लाइन है कि great wits are sure to be madness near allied, कि क्या होते हैं, जो बहुत बुद्धिमान होते हैं वो भी पागलपन के करीब होते हैं। And thin partition do their bounds divide, और बहुत पतली एक लकीर होती है जो क्या करती है, इनको पागलों को और बुद्धिमानों को अलग करती है। नहीं तो एक बहुत जो बुद्धिमान होता है वो भी पागलपन के करीब ही होता है। इसलिए मैं आपको हमेशा कहता हूं कि नहीं, थोड़ा सा आपको ऐसे बनना पड़ेगा, बहुत बुद्धिमान हो जाएंगे तो समस्या हो जाएगी, फिर आप अकेले हो जाएंगे। इसलिए आपके अंदर अल्हड़पन होना जरूरी है। थोड़ा सा आप जाएं तो कहीं आप खुश रहिए, ये नहीं कि आप बहुत ज्यादा पढ़ लिख लिए हैं तो हर जगह जाकर के उसी तरीके से पेश आना, नहीं, एकदम चुप रहेंगे, सीरियस गंभीर हैं, ऐसा नहीं। जैसी जगह होनी चाहिए उसी तरीके से आपको ढल जाना चाहिए, तभी आप जिंदगी को एंजॉय कर पाएंगे। नहीं तो आपकी पढ़ाई लिखाई जो है वो आपके रास्ते में बहुत रोड़ा करेगी कि वो आपको क्या करे, आपको लाइफ को एंजॉय ना कर दे। आप डरेंगे कहीं ऐसा ना हो कि पोल खुल जाए, कहीं ऐसा ना हो कि लोग जान जाए मैं गांव का हूं, कहीं ऐसा ना हो कि जान जाए कि मेरे माता पिता अनपढ़ हैं, कहीं ऐसा ना हो कि जान जाए मेरे पास पैसे नहीं हैं। ये सब चीजें आपको बहुत गंभीर बना देंगी, लेकिन नहीं, गंभीर नहीं बनना है। पढ़ाई का काम है, जब तक आप पढ़िए तब तक पढ़ाई आपकी है, लेकिन पढ़ने के बाद जब अगर आप उठ गए तो फिर आपकी जिंदगी आपकी है। पढ़ाई आपकी जिंदगी का एक हिस्सा है, जिंदगी नहीं है। हमेशा इस बात को याद रखना है, नहीं तो फिर क्या होगा, आप परेशान ही रहेंगे, हर जगह जाकर ढूंढ रहे हैं एब्सलम कौन था, कि खोए हैं आप। नहीं, थोड़ा सा गप वप मारते रहना चाहिए दोस्तों के साथ मिलकर के, बकैती खूब करनी चाहिए, और उसके बाद आइए तब आपका मन लगेगा पढ़ाई में। हमेशा बर्डन लेकर के नहीं चलना चाहिए लाइफ में। आइए अब देखते हैं क्या यहाँ पे, और ड्राइडन का एब्सलम एंड एकिटोफिल 1681 में आता है, और उसी के साथ उनकी एक एपिक आती है जिसका नाम क्या है, मैक फ्लेक्नोई। क्या नाम है, मैक फ्लेक्नोई। ये उनका एक फेमस वर्क है। और एब्सलम एंड एकिटोफिल कैसे उन्होंने लिखा है, बहुत माइंड से जॉन ड्राइडन ने इस वर्क को लिखा, क्योंकि वो खुद एक राजकवि थे। और इसके बाद जेम्स सेकंड राजा बनता, तो जॉन ड्राइडन साहब की नौकरी भी, अगर वो जेम्स सेकंड की बुराई करते तो इनकी नौकरी भी चली जाती, इसलिए जेम्स सेकंड का किरदार इन्होंने एब्सलम एंड एकिटोफिल में रखा ही नहीं। कैसे लिखा गया मैं आपको बताऊंगा उस समय जब आएगा। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे 1685 Charles second dies, Charles second की मौत हो जाती है। जेम्स सेकंड ये वही है, एक्सक्लूजन क्राइसिस जो होती है बार बार, इसका मतलब ही क्या है, एक्सक्लूड करने की कोशिश की जा रही थी कि नहीं किसी तरीके से हम जेम्स सेकंड को राजा ना बनने दें, इनकी जगह पर हम ड्यूक ऑफ मनमथ को लेकर के विद्रोह करा दें। ड्यूक ऑफ मनमथ जो कि क्या है, इलिजिटिमेट बेटा है, बेटा है चार्ल्स सेकंड का, तो इससे क्या हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा कि जेम्स सेकंड की जगह पे हो सकता है वो राजा बन जाए। लेकिन पहले तो ड्यूक ऑफ मनमथ तैयार ही नहीं था, वो कहता है कि मेरे पिता ने मुझे सब कुछ दिया है, जितना कि एक नाजायज बच्चे को दिया जा सकता है, मेरे पिताजी मुझे ड्यूक की पद जो है पोस्ट जो है दी हुई है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए उनसे। लेकिन अर्ल ऑफ शॉफ्सबरी जो था वो बार बार टेम्प्ट करता रहा, नहीं तुम्हें आवाज उठानी चाहिए, अपने पिता के खिलाफ बगावत करो। और उसका खामियाजा होता है कि ड्यूक ऑफ मनमथ रिवोल्ट कर देते हैं। अब यहां पे जेम्स सेकेंड 1685 में राजा बन तो जाते हैं, लेकिन फिर वही बात, जिस तरीके से मैरी यानी ब्लडी मैरी, जिन्होंने क्या किया था सिक्सटीन हंड्रेड सॉरी 1453 में, 1453 में आपको मैंने आप याद होगा बताया था, मैरी क्वीन बनती हैं इंग्लैंड की। तो मैरी ने जिस तरीके से क्या किया था, कैथोलिक होने पर उन्होंने पूरे राज्य में कैथोलिसिज्म का बढ़ावा देना शुरू कर दिया, अपने हिसाब से वो लोगों को रखने लगी, ठीक है। वही चीजें यहां पर भी हुई। जेम्स सेकंड जैसे ही राजा बने, उन्होंने बड़ी बड़ी पोस्ट पर, चाहे वो सेना का जनरल हो, अपने मंत्री हो, सबको उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने हिसाब से रखना शुरू किया और कैसे कैथोलिक लोगों की प्रायोरिटी वो देने लगे। और इसका खामियाजा यही होता है कि 1688 या 89 में इनके खिलाफ रेवोल्यूशन हो जाती है इंग्लैंड में। महज वो 3 साल या 3 के आसपास वो राजा बने रहे। इनके बाद इनकी ही बेटी और दामाद विलियम ऑरेंज, और बेटी का नाम भी मैरी था, वो आकर के सत्ता ले लेते हैं। किसके तहत? ग्लोरियस रेवोल्यूशन के तहत, रक्तविहीन क्रांति, ब्लड लेस रिवोल्यूशन या उसे हम कहते हैं, या हम उसे ग्लोरियस रिवोल्यूशन कहते हैं। अब आगे देखिए मनमथ रेबेलियन, और यही वो टाइम होता है जब ड्यूक ऑफ मनमथ क्या करता है, रेबेल, विद्रोह कर देता है। अब आगे देखिए 1687 आइजक न्यूटन, न्यूटन साहब आ गए और उनका वर्क कौन सा, प्रिंसिपिया, ये आता है न्यूटन के नियम, याद होगा आपका, ठीक है, याद होगा ग्रेविटी का, लॉ ऑफ ग्रेविटी। और उसके बाद क्या है, जो है कई सारे लॉ ऑफ मोशन, वो भी कौन है, न्यूटन ने दिए। तो ये सब वही है आइजक न्यूटन साहब।
1688 ग्लोरियस रिवोल्यूशन, या जिसे हम द ब्लडलेस रिवोल्यूशन भी करते कहते हैं, वो यहाँ पे घटित होती है और जेम्स सेकंड के खिलाफ होती है। जेम्स सेकंड यहाँ से क्या होते हैं, भाग जाते हैं शासन को छोड़ करके। और उसके बाद विलियम जो कि जेम्स सेकंड के दामाद हैं, जिनको हम सन इन लॉ कहेंगे, और मैरी जो उनकी डॉटर है, वो यहाँ के राजा और रानी बन जाते हैं। ज्वाइंट रूल एक शुरू हो जाता है 1688 से लेकर के 1702 तक ये दोनों लोग शासन करते हैं। कुछ दिनों बाद मैरी की डेथ हो जाती है तो विलियम ऑरेंज अकेले शासन करते हैं। अब आगे देखिए 1689, 1689, James second invades Ireland. ये क्या करते हैं, ये आयरलैंड पे इन्वेड करते हैं। टॉलरेशन एक्ट, ठीक है, dissenters can build their own churches. Dissenters कौन थे, जॉन बनियन टाइप के लोग, एंड प्रैक्टिस्ड इन देम। ये वही था Act of Uniformity के जो विरोध में थे वही लोग थे ये। उनको ये अनुमति मिली कि वो अपनी चर्च को बना सकते हैं और पूजा भी कर सकते हैं। और इसी समय 1688 टू 89 ब्लडलेस रिवॉल्यूशन हो गई है, रक्तविहीन क्रांति या ग्लोरियस रिवॉल्यूशन। और इस समय जेम्स सेकंड ये जगह छोड़ करके भाग जाते हैं देश को ही। अब आगे देखिए 1690 विलियम डिफीट्स जेम्स सेकंड। वही क्या होता है, विलियम यानी विलियम ऑरेंज, वो जेम्स सेकंड को डिफीट कर देते हैं, हरा देते हैं। लॉक, लॉक कौन है, जॉन लॉक। जॉन लॉक कौन सी थियरी उन्होंने दी हुई है, टेबुला रसा। याद रखेगा कौन सी थियरी, टेबुला रसा। इसका मतलब क्या है, ये बताते हैं कि एक माइंड जो होता है इंसान का, वो एक, ठीक है, ब्लैंक स्टेट होता है। यानी जब बच्चा पैदा होता है उसके माइंड में कुछ भी नहीं होता है। हालांकि इस थियरी को बाद में जाकर के एस टी कॉलरिज रिजेक्ट करते हैं, लेकिन अभी जॉन लॉक ने क्या कहा था, उन्होंने कहा कि एक शीशा जैसे होता है, शीशे पे आप पानी की बूंद लीजिए और उसको छींटे मार दीजिए तो वहां पर बूंदें दिखाई पड़ने लगती हैं, उनके निशान बन जाते हैं। उसी तरीके से एक बच्चे का दिमाग भी होता है, वो एक ब्लैंक स्टेट के जैसा होता है, स्लेट के जैसा होता है। वो क्या होता है, वो अपने लोगों को देख करके आसपास उसका माइंड ग्रो करता है। ये थियरी जॉन लॉक ने दी थी टेबुला रसा की, याद रखेगा। और आगे चल के एस टी कॉलरिज ने अपने फेमस वर्क कहां पर, बायोग्राफिया लिटरेरिया, बायोग्राफिया लिटरेरिया में इसे क्या किया था, खारिज किया हुआ था जॉन लॉक ने, सॉरी जॉन लॉक ने दिया, एस टी कॉलरिज ने इसे खारिज किया। और क्या है, एन एस ए, जॉन लॉक की कौन सी किताब, an essay concerning human understanding, ये पब्लिश होती है 1700। William Congreve the way of the world, बहुत फेमस किताब है। और किसको लेकर के, कॉमेडी ऑफ मैनर्स को लेकर के ये किताब जो होती है बहुत ही पॉपुलर होती है विलियम कॉन्ग्रीव की। कभी मौका मिलेगा तो अलग से इसकी वीडियो बनाई जाएगी। अब आगे देखिए कुछ की फैक्ट्स हैं, की फैक्ट्स में क्या है मैं आपको बता दूं। सबसे पहला है यहां पे कि जॉर्ज मॉन्क, कल मैंने नाम आपसे बताया हुआ था, जॉर्ज मॉन्क रिस्पॉन्सिबल होता है किसके पीछे? रेस्टोरेशन के पीछे। यानी जो ये स्टुअर्ट रेस्टोरेशन हुई या चार्ल्स सेकंड जो फिर से मोनार्की रिस्टोर करते हैं, उसके पीछे जो सबसे बड़ा हाथ था वो कौन था? जॉर्ज मॉन्क का। वो एक मिलिट्री जनरल था और उसने क्या किया, उस जनरल ने चार्ल्स सेकंड को इनवाइट किया कि अब आपको आना चाहिए और यहां का राजा बनना चाहिए, मैं आपके सपोर्ट में हूं। और यही नहीं, आपके पिता के कातिल जितने थे, जो भी उनके एग्जीक्यूशन में जिनका हाथ था, आप उनको भी पनिश करिए, उनको भी मत छोड़िए। और इसी इनविटेशन का आउटकम था कि चार्ल्स सेकंड वहां से फ्रांस से चल करके इंग्लैंड में आते हैं और फिर से यहां के राजा बनते हैं और मोनार्की रिस्टोर होती है। देखिए, was responsible behind the restoration in England. कहां पर? इंग्लैंड में जो रेस्टोरेशन हुआ उसको लेकर के। He established contact with Charles second. उसने क्या किया? चार्ल्स सेकंड के साथ कांटेक्ट एस्टैब्लिश किए एंड कन्विंस्ड, और उसे ये कन्विंस किया him to ascend the British throne, कि वो क्या करे, ब्रिटिश थ्रोन पर आए एंड पनिश those, और उनको दंडित करे उन लोगों को who were behind the execution of his father, जो उसके पिता के एग्जीक्यूशन के पीछे जिनका हाथ था उनको वो खत्म करें। अब आगे देखिए, the reign of Charles second started bloodily. याद रखिएगा कैसे स्टार्ट हुआ ये रीन शासनकाल, ब्लडली बहुत खून खराबा। कैसे? Instead being jocular and humorous, भले ही कैसे थे चार्ल्स सेकंड एक जॉकुलर मजाकिया इंसान, ह्यूमरस, तब भी क्या था, चार्ल्स सॉट वेंजियंस। चार्ल्स ने क्या समझा, उसे ठान ली बदला लेने के लिए, sought vengeance for the murder of his father, यानी उसके पिता के, के जो उसका मर्डर किया गया था उनके लिए, ठीक है, उन लोगों के लिए उसने बदला लेने की ठानी कि जो है हम क्या करेंगे, उन लोगों को सजा देंगे जो मेरे पिता के मर्डर में थे। अब आगे देखिएगा, they who had fled from country, ऐसे लोग जो इस देश से भाग चुके थे, were murdered by the agents of the crowns there. यानी आज जो हम देखते हैं रॉ, ठीक है, एमआई जो काम करती है, इंग्लैंड की कौन सी एजेंसी, एमआई मिशन इम्पॉसिबल, वहां की खुफिया जो एजेंसी है, और रसिया की केजीबी, इंडिया की रॉ, अमेरिका की कौन सी है, CIA, central investigation agency, Pakistan की ISI, inter service intelligence, India raw. Raw को किसने एस्टेब्लिश किया था? के एन काओ।
ये बहुत बड़ा नाम है इंडिया के स्पाई में, के एन काओ। काओ ने स्टेब्लिश किया था रॉ को, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। और उसके बाद रसिया की केजीबी, ये सारी एजेंसियां आपस में कभी-कभी मिलती भी हैं, बिछड़ती हैं, ऐसे चलता रहता है। कभी उनके लोग हमारे यहाँ, हमारे लोग उनके यहाँ, खेला चलता रहता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, उस समय से भी स्टार्टिंग थी, यानी एजेंटों के जरिए भेज करके उनको मरवाया जाता है जिस देश में वो थे। समझ रहे हैं? अब आगे देखिए, ऑल कमिश्नर्स, जो भी कमिश्नर्स थे वह एग्जीक्यूटेड, यानी जो भी कमिश्नर्स उसके फादर के एग्जीक्यूशन में थे, उसके फादर के चार्ल्स फर्स्ट के एग्जीक्यूशन के सपोर्ट में थे, सबको वहां पर मरवा दिया जाता है। आगे देखिए, अब ये पहली बार था, समझ रहे हैं, कुछ अलग भी हो रहा है। Women were allowed to act on stage. अभी तक क्या था, जो महिलाओं के किरदार होते थे उसे बहुत छोटे-छोटे जो बच्चे होते थे वो उनका किरदार प्ले किया करते थे, लेकिन अब यहां से क्या हो रहा है, यहां पर पहली बार ऐसा हो रहा है, women were allowed to act on stage. इनको स्टेज पर एक्टिंग करने की छूट दी जाती है, एक्टिंग करना अलाउ किया जाता है। और इसी के साथ यहाँ पे जो थिएटर्स थे उनको अलग तरीके से, ब्रिटिश की तरीके से नहीं, क्या किया गया, यहाँ पर फ्रेंच की तरीके से बनाया जाता है। फिर से इंडिया के भी जो थिएटर्स हैं, कैसे सोचा है कभी आपने, जो सीढ़ियां नीचे से ऊपर तक जा रही हैं वो भी एक फ्रेंच, ठीक है, एक फ्रेंच आइडिया है उसको बिल्ड करने का, तो उसका इंपैक्ट इंडिया में भी पड़ा, समझ रहे हैं। अब आगे देखिए, act on stage, Samuel Pepys, ये कौन थे? डायरी राइटिंग का जो कॉन्सेप्ट आज जो आप लिखते हैं ना छिपा छिपा करके, हालांकि ये कल्चर भी अब खत्म हो गया, जब से व्हाट्सएप फेसबुक आया तब से लोगों के क्रिएटिविटी चली गई। पहले लोग बहुत बेहतरीन डायरियां लिखा करते थे, डायरी में उनकी सारी बातें हुआ करती थी, उसको जो है ऊपर से एक डिस्क्लेमर भी हुआ करता था कि जिसको भी मिल जाए ये डायरी पढ़ेगा नहीं, वापस कर देगा। डायरी में प्रेम कहानियां होती थी और बहुत सारी बातें। कुछ लोग तो डेली डायरी को लिखा करते थे कि आज उन्होंने दिन भर क्या काम किया हुआ है। और ये कल्चर कौन ले आता है? ये कल्चर था इंग्लैंड के सैमुअल पेपीज के द्वारा लाया गया। और उनके भी पीछे इंटरेस्टिंग कहानी थी एक, कैसे आया ये? सैमुअल पेपीज को एक विमेन, एक वुमन एक्टर से प्यार हो गया, एक महिला एक एक्टर से प्यार हो जाता है और उनका नाम होता है एलिजाबेथ नेप, और उनके प्यार में वो डायरी लिखना शुरू कर देते हैं। और आपको ये जान करके बड़ा रोचक लगेगा कि जो 1665 में क्या होती है, आग लगती है लंदन में, या 66 में लगी, उस लंदन की आग के बारे में हमको किससे पता चलता है? सैमुअल पेपीज की डायरी से। समझ रहे हैं, केवल प्यार की बातें नहीं थी उसमें, ये सब भी बातें लिखी गई थी। अब आगे देखिए, fell in love with an actress, क्या नाम था? एलिजाबेथ नेप, एलिजाबेथ नेप। ये सब बहुत अच्छी चीजें हुआ करती थी। अब आप सोचिए कि हमने क्रिएटिविटी ही खत्म कर दी, अब आप सोचिए किसी बच्चे को आप कहिए कि वो एक लेटर लिखे अपने किसी सगे संबंधी को, तो क्या होता है, उसको पता ही नहीं कि एड्रेस कैसे किया जाता है। इवन मुझे नहीं पता बहुत अच्छी तरीके से, मैं भी नहीं लिख सकता हूं अगर मुझे कहा जाए तो। मुझे याद है हम लोग जब छोटे छोटे थे तो हमारे चाचा जी का दिल्ली से लेटर आता था और हमारे पापा जी पढ़ते थे उसको, उसमें लिखा होता था, शुरू में एड्रेस बड़ा अच्छी तरीके से किया करते थे चाचा जी हमारे कि हम लोग यहां पर सकुशल हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब भी अच्छे होंगे। अब आप सोचिए कि ये कॉन्सेप्ट ही चला गया। अब hi how are you, I am fine, you say, इस टाइप के हमको इंस्टेंट जो टेक्नोलॉजी ने हमको आप सोचिए कितना दूर किया लोगों से। पहले पत्र नहीं आते थे, ऐसा लगता था कि किसी ने मतलब पूरे अपनी सेंटिमेंट्स को ही निकाल करके रख दिया है, क्या वो आपके बारे में सोचता है, क्या कहना चाहता है आपसे, सब कुछ लिख करके दे दिया। जो मुंह से नहीं कहा जा सकता था वो पत्रों के माध्यम से आसान था उसके बारे में बोलना। जैसे आप की बॉर्डर पिक्चर देखिए तो उसमें बहुत फेमस, बहुत एक जो है कॉमिक्स जो है इंसिडेंट आता है, जहां पर क्या होता है कि आ, वो जो है पढ़ते रहते हैं, कहें कि घरवाली बड़ा अच्छा लिखती है, कि घरवाली ने क्या लिखा हुआ है कि भैंस जो है वो बच्चा देकर के मर गई, बाकी सब ठीक है। बच्चे का ठीक है, खेलते खेलते बच्ची गिर गई, उसका हाथ टूट गया था, बाकी सब ठीक है, बाकी सब ठीक है। अभी क्या है, छोटा सा कोई एक इंसिडेंट हुआ, मान लीजिए बच्चे को छींक भी आ गई, फोन चला गया या बच्चा हुआ और बेचारा आदमी दौड़ा दौड़ा आता है। पहले के लोग कितने जिम्मेदार थे, कितना प्यार था। आदमी बॉर्डर पे पड़ा हुआ है, किसी दूसरी जगह पड़ा हुआ है, उसके मन में यकीन था कि नहीं घर पर कोई है जो सब कुछ संभाले हुआ है, और संभाले भी थे लोग। लेकिन आज तकनीकी ने इंसान को और अकेला बनाया और दूर कर दिया। नहीं, ऐसी चीजें नहीं होनी चाहिए। अपनों से बिछड़ के कभी भी इंसान को रहना ही नहीं चाहिए, क्योंकि आप रह ही नहीं पाएंगे। फिर तो आप इंसान से, और उसके बाद जो ऐसे लोग हैं जो इस तरीके काम करते हैं, फिर हैवान में अंतर क्या रह गया ना, तब तो फिर आप वैसे ही हो गए। आइए फिलहाल of diary writing, the great fire of London incident was depicted in this diary. क्या हुआ कि ये जो इंसिडेंट था वो इस डायरी में रिप्रेजेंट किया जाता। बहुत सारे लोग लिखते हैं तो डायरी की स्पेलिंग DAIRY लिख देते हैं। बहुत सारे सिलेक्टेड लोगों को मैंने देखा हुआ है कि वो डायरी को डेयरी लिख देते हैं। गलत है ये, स्पेलिंग सही करना चाहिए। बहुत सारे ट्यूशन के जो इश्तिहार लगे रहते हैं एडवर्टीजमेंट, वहां पर ट्यूशन की स्पेलिंग TUTION लिखी जाती है। क्या पढ़ाओगे भैया आप, पहले ही आई खा गए, इसका ध्यान रखना चाहिए। इंग्लिश को इंग्लिश जैसा ही करें, नहीं तो वही प्रोफेसर एल आर शर्मा सर वाली बात याद आ जाएगी कि आप अंग्रेजी नहीं, आप अंग्रेजी जैसी कोई हिंदी बोल रहे हैं, आप सेवन नहीं कह रहे हैं, आप सेवन कर रहे हैं खाने वाली कोई चीज। क्योंकि मुझ पर पड़ी है तो मैं आपको बता रहा हूं कि आप सब सावधान रहिए फिलहाल। चलिए, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इन 1660, 1660 में Charles second return England, Charles second England वापस आए from France and monarchy was restored. Monarchy क्या हुई, वो रिस्टोर हुई। It is also called the Stuart Restoration. इसको क्या कहा जाता है, स्टुअर्ट रेस्टोरेशन भी कहा जाता है। With Charles second, Charles second के साथ में fashion, manners, way of living and many other virtues and vices came to England from France. यानी फ्रांस से बहुत सारी वर्चूज और वाइसेस इंग्लैंड आती हैं। England now touched low water mark in its social history, यानी सामाजिक इतिहास में, कल्चर और सिविलाइजेशन के मामले में, सभ्यता और संस्कृति के मामले में इंग्लैंड का स्तर एकदम से नीचे चला गया इस टाइम के बाद में। आगे देखिए, the court of Charles second, जो चार्ल्स सेकेंड का दरबार था, वाज द मोस्ट सेमलेस, सबसे अधिक बेशर्म, the country has ever seen, के जिसको कंट्री ने अभी तक देखा था। इनफाइडेलिटी, धोखा देना, एंड लाइसेंसियसनेस, यही सब बातें बिकेम फैशनेबल, जो आज इंडिया का टर्म बना हुआ ना, क्या है, लोग फैशन मान चुके हैं इस बात को कि नहीं, एक साथ सबको हिसाब से रखो, सबको बराबर समय दो, सेट किए रहो। क्या होता है, ये सब चीजें इंग्लैंड में उस समय पॉपुलर हुई थी। आगे देखिए, restoration writers imitated French writers. मैंने आपको बताया है नियो क्लासिकल पीरियड में, याद होगा कि रेस्टोरेशन जो राइटर्स थे उनको क्या किया गया, उनको फ्रेंच राइटर्स थे, उन्होंने फ्रेंच राइटर्स को इमिटेट किया हुआ था। They imitated not only their virtues but also their vices. उन्होंने ना केवल इनके वर्चूज को बल्कि इनके वाइसेस को यानी इनकी बुराइयों को भी इमिटेट किया। आगे देखिए, theatre was reopened in 1660, 1660 में थिएटर्स को रीओपन किया गया, while it was closed in 1642, इनसे बात हुई है, बाय प्योरिटन्स। द अर्बेनिटी, शहरी वाली बातें, wit and profligacy of the life began to centre on the literature of the age. अब देखिए, the literature of this age, इस एज का जो साहित्य था, वाज रिटन, इस चीज को याद रखिएगा, by the gentleman, for the gentleman and of the gentleman, यानी द्वारा, जेंटलमैन के द्वारा, जेंटलमैन के लिए ही ये सारा लिखा गया था। यानी ये जो लाइनें हैं वो अब्राहम लिंकन ने कही थी डेमोक्रेसी को लेकर के कि क्या है ये, by the people, for the people and of the people. यहाँ पे by the gentleman, for the gentleman and of the gentleman की ही बात होगी, कॉमन मैन के बारे में कोई भी बातें अब नहीं होने वाली हैं, ये याद रखिएगा।
अब आगे देखते हैं, Dryden was officially appointed the first poet laureate, ये याद रखना है। ड्राइडन को पहली बार क्या किया गया, फर्स्ट ऑफिशियल पोएट लॉरिएट वो बने। अभी तक कौन थे? बेन जॉनसन पहले थे, लेकिन वो अनऑफिशियल पोएट लॉरिएट हैं, उनको जेम्स फर्स्ट ने सिर्फ पेंशन दी थी, ये याद रखना है। In 1668, in the reign of Charles II, Doctor Samuel Johnson appreciated Dryden. Doctor Samuel Johnson या एज ऑफ सेंसिबिलिटी जिनके नाम पर है ये वही हैं, उन्होंने ड्राइडन को अप्रिसिएट किया। कैसे? ही फाउंड it, यानी उसने इंग्लिश को पाया अ ब्रिक, एक ईंट की तरीके से, एंड लेफ्ट it marble, और उसे एक मार्बल की तरीके से बना करके छोड़ा। और यही बात अगस्टस सीजर को लेकर के कही थी। ओरिजिनली ये जो स्टेटमेंट है वो अगस्टस सीजर के लिए इस्तेमाल किया जाता है रोम को लेकर के, कि उसने रोम को पाया एक ईंट के जैसा और बना के छोड़ा कैसे, एक मार्बल। तो यही वो लाइनें हैं। आगे देखिए क्या है, the great fire of London, वही ग्रेट फायर जिसके बारे में हमने आपसे बात की है, और कहां पर Samuel Pepys की डायरी से इस फायर के बारे में पता चलता है। देखिए क्या है, a very huge part of London, ठीक है, लंदन का एक बहुत बड़ा हिस्सा was burnt during the great fire of London, यानी इस लंदन की फायर में बहुत सारा बड़ा हिस्सा क्या होता है, वो जल जाता है। और कारण क्या था, किंग का बेकर जिसका नाम क्या है, टॉमस फेरिनर, एक राजा का बेकर था टॉमस फेरिनर, ये अपनी बेकरी में एक जो है जलता हुआ चिराग या आप समझिए कोई था, उसको जो है जला के छोड़ देता है और उसी के जलने से ये आग फैल जाती है। और आग के फैलने का कारण क्या था कि उस समय जो लंदन के घर बने हुए थे वो जैसे लकड़ी के बने होते हैं ना ऊपर चारकोल वाले, उस तरीके के बने थे और आग बहुत तेजी से फैलती है। और उस समय आग को रोकने के लिए गवर्नमेंट के पास एक ही तरीका था, और वो क्या, कैनन्स के जरिए, तोप के जरिए, जैसे इस घर में आग लगी हुई है तो बगल वाले घर को वो तोप से तोड़ देते थे ताकि आग बाहर ना फैले। फिर, फिर भी क्या हुआ, लंदन आधे से ज्यादा जल गया था। और ये बात एक इंटरेस्टिंग है कि राजा बिल्कुल भी इस चीज को लेकर के अवेयर नहीं था। चार्ल्स सेकंड की ऐसी ही स्थिति थी। अब देखिए, from King Charles second bakery, Charles second की बेकरी से स्टार्ट हुई, and the baker was Thomas Farriner. Baker कौन था? Thomas Farriner. King was condemned several severely, क्या हुआ, राजा को बहुत सीवियरली अलग तरीके से क्रिटिसाइज किया जाता है ड्यूरिंग that time, इस समय में, because he was not even a bit conscious of that fire, क्योंकि वो उस आग को लेकर के बिल्कुल भी कॉन्शियस नहीं था। बाकी देखिए, the great parts of houses were destroyed with the help of cannons. ठीक है, जो बड़े-बड़े हिस्से थे घरों के उनको कैनन्स, तोपों के जरिए क्या किया गया, हटा दिया गया था, उड़ाया गया, so that fire could not increase, ताकि आग आगे ना बढ़ सके। Ultimately London was built with stones. बाद में क्या हुआ, लंदन को स्टोन्स के जरिए बनाया गया। जो आज हम लंदन शहर की खूबसूरती देखते हैं वो उसी की वजह से पॉसिबल है। अब आगे देखते हैं, the stage was different. Stage क्या था, वो अलग था। They were built according to French fashion, इसके बारे में मैंने आपको बताया है। Indian theatres are also made according to French fashion. Plays were written for the actors and actresses, यानी अब क्या है, कॉमर्शियल फार्मूला नहीं है, ये याद रखना है। शेक्सपियर ने कॉमर्शियल फार्मूला अपनाया था, लेकिन यहां पर जो प्लेज हैं वो एक्टर और एक्ट्रेस ओरिएंटेड प्लेज लिखे गए हैं, ऑडियंस को लेकर के नहीं, याद रखिएगा। Of that time unlike to the audience of Shakespearean और Renaissance plays, England was dominated by Puritans. England पूरी तरीके से किसके तरीके द्वारा डोमिनेट किया जाता था, प्यूरिटन्स के। And morality was above to everything, और नैतिकता सर्वोपरि थी, बिल्कुल भी फ्लेक्सिबिलिटी इसमें बर्दाश्त नहीं थी। अब आगे देखते हैं, थॉमस ऑटवे, ये वही हैं जिनकी कहानी देवदास जैसी है, कल मैंने आपको बताया था, और एकमात्र ओनली ट्रेजेडियन है इस एज के, was only famous for, sorry, only famous tragedian of that time. और क्यों इनकी कहानी देवदास जैसी है? क्योंकि इनको जिस लड़की से प्यार था उस लड़की ने इनका प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं किया, और इस कारण से ये बिल्कुल एकदम से इन्होंने सब कुछ करना ही छोड़ दिया था। भूखे प्यासे पड़े रहते थे ऐसे तीन तीन चार चार दिन। और क्या होता है एक दिन कि बेचारे गरीब भी बहुत थे, और इस वजह से एक दिन एक आदमी कूड़े में खाना डालता रहता है, समझ रहे हैं, जो है वो कुछ थी जो है बन वगैरह वो कूड़े में डालता रहता है, और जैसे इन्होंने देखा कि वहां पर कूड़े में बन को डाला जा रहा है, ये दौड़ करके वहां पे जाते हैं और उसको ले करके जल्दी जल्दी से खाना शुरू कर देते हैं, और इनका गला ही जो है चोक कर जाता है, फंस जाता है, और इनकी इसी वजह से मौत हो जाती है। समझ रहे हैं? तो ये जो नाम है थॉमस ऑटवे, इनकी कहानी कुछ ऐसी ही है, बहुत बेचारे गरीब भी थे। He is best known for his play, एक ही प्ले था, Venus preserved, Venice preserved और अ प्लॉट डिस्कवर्ड, इस प्ले के नाम से वो जाने जाते हैं। लेकिन कंडीशन उनकी बहुत ही ज्यादा मिजरेबल थी उस टाइम पर।
तो यही है आज की हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपसे बात की है रिस्टोरेशन एज की स्टार्टिंग किस तरीके से होती है। कल मैं आपके सामने रिस्टोरेशन एज की कुछ और बातें लेकर के आऊंगा, कुछ राइटर्स को लेकर के आऊंगा। तो thank you so much for watching. ये वीडियो कैसी लगी आप लोग अपने लाइक और कमेंट के जरिए बताइएगा। Have a good day.